MIUI 12 का EU का लेटेस्ट अपडेट आ चुका है जिसका अपडेटल नमबर आपको 25.5.21 देखने को मिलता है और यह HN के तरफ से पोर्ट किया गया है और इसके पहले मैंने ओफिसियल EU का अपडेट भी प्रवाइट किया है और एन्वी के नोट 412 लिए पोर्ट रोम का भी अप अगर आप इसी यूज करते हो तो क्या कुछ प्रॉलम आपको फेस करने को मिल सकता है है हेलो यूर्यवान आई एम एम के एन्वेर वाचिंग टेक ऑफिस वीडियो में बात करने वाले यू के लेटिस्ट ब्यूर्ट के बारे में जो की HN का पोर्ट है जहां पर आपको दे यूज कर रहा हूं यहां पर आपको अल्वेज ओन का एक नया ओप्सन दिखाई देता है बड़ यहां पर पहुए भी ओन से रिगार्डिंग क्लॉक नजर नहीं आता है बड़ कोई बात ही हमाई डिस्ट पर को सपोर्ट नहीं करता है और जब भी अप्डेट आता है न हमे कुछ भी कितना भी लंबा है जो डाल सकते हो तियहां पर टेक्ट के लिमिटेसन थी वो unlimited कर दिया गया है तो पहले चायना का वो हटा दिया गया है तो पहले चायना पेमेंट का जो अप्टेंट था उससे है जो रिमूब कर दिया गया पाकि आपको सबूच छब गुड डि डेटा यूज दिखाता है यह सम्टाइम में जो काम नहीं करता था जब आप इस कंट्रोल सेंटर को QS पैनल में चेंज करते हो MIO 11 से तो तो यह चीज़े जो फिक्स कर दिया गया है तो आपको जो कभी डेटा यूज से रिलेटेड प्रॉलम देहनी को नहीं मिलेगा वह पर आगे सेटिंग के बार आते हैं तो आपको प्रॉलम देहनी को मिलेगा यहाँ पर D&D से रिगार्डिंग यानि हम D&D के बार आते हैं और यहाँ जो सेडियूल है टाइमिंग वगएर का यह जो प्रॉपर तरीके से काम नहीं कर रहा था तो इसी भी जो फिक्स कर दिया है जहां पर आप देख सकते हो कि यह आपको MI2L का दिखाए देता है और इसे मैंने इनेवल करने को पर एक डेडिकेट वीडियो भी दिया था कि किस तरीके साब मैनुली इसे इनेवल कर सकते हो किसी वीडियो आइस के ऊपर लगर आप करना चाहते हो तो वाच कर लेना यहा का जो मुजिक प्लेयर है यहां पर आपको यूटूब के वीडियो को बैगरांड प्ले करने का ओफसन नहीं को मिल जाता है जहां पर आपने गूल अकांट को साइन इन करके यूज कर सकते हो कोई भी इस उचिश नहीं आएगा अगर आप अब यह तक वीडियो वाच कर रह अगर आप यहां पर GQM यूज करना चाहते हो तो प्रोपर तरीके से काम करता है इसका कैमरे का मोड़, पोट्रेट का और बाकी सेल्फी वगरा सब कुछ कोई भी इस उचिश नहीं आता है लेकिन यहां पर कम ही है इसके डिफॉल्ट कैमरे में जो कि यह काम नहीं करता है इसका fix भी दिया गया है तो मैं आगे आपको बताऊँगा किस तरी किसे fix करना है लेकिन fix करने के बाद भी आपको another problem नहीं को मिलेगा तो वह भी हम एक नजल डालेंगे तो वीडियो को enter के ज़रूर watch करें यह पहले से rooted मिलता है लेकिन आपको net safety पिल्कुली pass मिलेगा बट अभी तक जितने भी MIY2L के port row में official update आए हैं सभी में banking के एप में problem आता है no sim detection का इसको उपर मैं जल्ली आपको वीडियो देने वाला हूं कि कैसे fix करना है अगर आपको पता है तो अच्छी बात है अधर आप वीडियो का wait कर सकते हो वह पर home screen के settings पर आते हैं तो यहाँ पर support में तो आप चाहूं जो डियोज कर सकते हो यहाँ पर आपको देहनी को मिल लाता है speed meter और यहाँ पर टाइमिंग के नीचे आपको notification पैनल भी अगर मैं इसे silent कर देता हूं तो यहाँ पर silent का जो आइकन है वह आपको देहनी को नहीं मिलता है speed meter के साथ only on speed meter ही active किया गया है और यहां पर आपको लुए इमेर दियोंं को देहनी को मिल जाता है जिसे आप इनेर आपको पर काम करता है कोई भी issue जो नहीं आता है face unlock finger touch और इहां साई चीज सी आपको वर्किंग मिलता है latest आपको यहां पर screen on timing देखने को मिल जाता है और पहले वाले MI browser में कुछ bug थे उसे fix कर दिये गया है और update भी किया गया है बट मैं कभी इसका use करता नहीं हूँ क्या आप use करते हो कमेंट करें जलूर बताना क्या आप MI browser पे browsing को गयरा करते हो या फिर नहीं आगी की बात करते हैं कि इसके camera को कैसे fix करना है उससे पहले हम देखने लेते हैं इसका untutu का score जो कि मुझे काफी ज़्यादा बेटर लगा है क्योंकि day by day untutu का score काफी ज़्यादा increase हो रहा है यहाँ पर आप देख सकते हो कि 362424 का total score देहनी को मिला है तो performance बाज मुझे काफी ज़्यादा सही लगा है और यहाँ पर आपको RAM बेट भी काफी अच्छा खासा देहनी को मिल जाता है साथ से साथ अगर एटेंसल के settings पे जाते हैं full screen display पे जाते हैं तो आपको यहाँ पर Android 10 का floating window तो देहनी को मिलता है और Android 10 का नेप भी आपको देहनी को मिलता है जहाँ पर आप उसे hide भी कर सकते हो और आप चाहते हो तो और OK Google का assistant भी आपको दिखाई देता है साथ से अगर recent पर हम आते हैं तो animation देहनी को मिलता है और इस तरह के option देहनी को मिलते है floating window भी यहाँ पर अच्छे तरह के से perform करता है अब बात आती है कि इसकी camera को कैसे fix करना है ठीक है तो उसके लिए एक और patch दिया गया है discussion में जिसे आपको download करके अपने internal में रख लेना है उसके बाद आपको ES file manager का जरूरत पड़ेगा जो कि आप play store से download कर सकते हो या पर कहीं से भी उसके बाद आपको यहाँ पर route का permission दे देना है जो कि मैंने यहाँ पर दे रखा है already permission दे देने के बाद आपको अपने file manager की बाद आना है और यहाँ पर जो sales है इसको उपर tap कर देना है tap करने के बाद आपको यहाँ पर option देशनी को मिलेगा एक system का तो आपको system पर आजाना है उसके बाद आपको यहाँ देशनी को मिलेगा etc उसके बाद आपको मिलेगा device feature ठीक है पहले से यहाँ पर आपको देखनी को मिलता है Beryllium XML फाइल इसे आपको select कर देना है और delete कर देना है ओके यह जो delete हो जाएगा delete हो जाने के बाद जो आपने फाइले हैं जो download करके रखर रखी है उसे आपको जो copy कर लेना है तो मैं आजा तो अपने फाइल की और यह हमारा फाइल ओके इसे copy करेंगे और same वहीं पर आजाएंगे और यहाँ पर paste कर देंगे complete आज आने के बाद आपको अपने फोन को एक बार reboot कर लेना है reboot हो जाने के बाद अपना camera open करते हो ता आप देखोए कि यहाँ पर camera अच्छे तरीके से काम करता है इसके जितने फीचर से वह आपको working देखने को मिल जाएंगे चाह आपको portrait हो या पर more हो या पर कोई other option हो यहाँ पर सब कुछ working मिलता है और इसका camera है जो बिल्कुली up to date कर दिया गया है जिसके वह से आपको another option भी देखने को मिलता है customization के अंदर जो कि slide का है यह पहले से हमें देखने को नहीं मिल रहा था बट इस EU के update में जो यह देखने को आपको मिल जाता है तो सारे features perfect working मिल जाते हैं लेकिन जैसे आप अपने camera को fix करते हो आपको problem देखने को मिल जाता है settings regarding जहाँ पर आप देख से हैं तो कि always on का जो option था यह अप only on lock screen है और सारसे इस पर tap करने पर एक close हो जाता है यह आपि force close का issue देखने को मिलता है तो यह से बहुत सारे आपको problem देखने को मिलेंगे settings regarding अगर आप अपने camera को fix करते हो तो तो यह आपको खुद से decide करना होगा कि आपको camera fix करना है camera use करना है इसका या फिर आपको setting use करना है क्योंकि by default आपको gcam proper working देखने को मिलता है ताप without camera को fix किये हुए भी इस room को use कर सकते हो कोई भी problem देखने को नहीं आएगा लेकिन अगर आप आप जानना चाहते हो कि इसे try करें हम या फिर MI room को तो मैं suggest करूँगा कि भाई आपको कोई भी ज़्यादा छेट-छाट नहीं कर दिये ताप MI room को try कर सकते हो आप या फिर MI room को वीडियो पसंद आया हो इंफो अच्छा लगा हो टेक थम्सप दे दे और फर्स टाइम फिजिट करने तो चैनल को सब्सक्राइब ताकि इस तरह की नोटिफिकेशन वाली वीडियोज आपको मिलते रहें हैं और आप एक डिसाइड कर पाओ क्या को क्या यूज़ करना चाहिए और क्या नहीं तो मिलते निक्स वीडियो में बाबाई